स्वास्थ और सौंधरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकल को क्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंधरी नमस्कार दोस्तों स्वास्थ और सौंधरी में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बालो में आवला पाउडर के साथ हाने यानी शहत लगाने के कुछ पहतरिन फायदों के बारे जड़ते बालो को रोकने और नए बालो को उगाने के लिए आवला पाउडर काफी असरदार सावित होता है आवला पाउडर में एंटी बैक्टिरियन, एंटी फंगल और एंटी आक्सिडेंट गुरू के साथ साथ विटामिन C प्रचुर मात्रा में पाय जाता है जो बालो की ग्रोथ बढ़ाने में काफी सहायक माना जाता है आवला पाउडर से ना कीवल बालो की जड़े मजबूत होती है बलकि यह बालो में चमक लाने में भी मदद करता है आवला पाउडर बालो को अंदर से पोशन देता है जिससे बाल मजबूत बने रहते हैं इसके साथ ही आवला पाउडर के साथ अगर हनी यानि शहत को मिला कर लगाए जाए तो इसके काफी चौकाने वाली रिजर्ट देखने को मिलते हैं हनी का इस्तमाल बालो को खुबसुरत बनाने के लिए खुब किया जाता है हनी स्केल्प को मॉस्चराइज कर बालो को अंदर से पोशन देता है हनी में एंटी ऑक्सिडेंट के अलावा एंटी बै पावनाएं काफी हद तक कम हो जाती है वैसे तो आवला पावडर और हनी दोनों को अलग-अलग इस्तमाल करना भी फाइदा पहुचाने वाला होता है लेकिन जब दोनों को साथ मिलाकर लगाये जाता है तो फाइदा काफी ज़्यादा बढ़ जाता है तो फिर आवला इसके बाद इसमें दो चमच हनी डाल कर अच्छे से मिक्स कर ले अच्छे से मिक्सो अच्छे नो चमच भर आज़े tut अचाँ giो च Suk जब यहां अच्छे से मिक्स हो जाए तब हेर डाइ ब्रश की मदद से इसे अपने पूरे बालों में अपलाई कर ले एक से दो घंटा बालों में लगा रहने दे फिर किसी हरवय या माइल्ड शेंपू की सहता से बाल दो ले बहतर रिजल्ट पाने के लिए वीक में दो से तिन दिन इस पैक को जरू ट्राय करें आवला पाउडर और हनी से बना पैक बालों को काफी फैदा पहुचाता है नियमित इस पैक का इस्तिमाल करने से बालों की गुरूट काफी देज हो जाती है साथी बाल सिल्की, सौफ्ट और शाइनी दिखने लगते हैं तो फिर आज आपने इस वीडियो में बालों में आवला पाउडर के साथ हनी यानि शहत लगाने की कुछ बहतरिन फैदों की बारे में जाने आशा है आपको हमारा ये वीडियो आवश्य ही पसंद आये होगा हमारे नए-नए स्वास्थ्य और संदरी संबंदी जानकारियों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारे वीडियो पसंद आई हो लाइक और शेयर जरूर करे ताकि इसी तर हम नहीं जानकारियों आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद